आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज़ का डिजिटल चैनल InKhabar. आज हम बात करें क्रिकेट वर्ल्ड कप के बारे में। आज से बारहवां वर्ल्ड कप जो है वो शुरू होने जा रहा है। अब बारहवां वर्ल्ड कप आज से शुरू हो जाएगा। जो पहला मैच है वो इंग्लैंड और साउथ अफ्रीका के बीच खेला जाना है। तो वहीं अगर जो पहला मैच शुरू होने जा रहा है, पहले मैच के बारे में अगर कुछ बातें की जाएं कि पहला मैच जो टीम कौन सी टीमें होंगी और उनका जो प्लेइंग इलेवन है वो क्या हो सकता है और प्लेइंग इलेवन में हमें कौन कौन से खिलाड़ी देखने को मिल सकते हैं। वैसे तो मैच तीन बजे शुरू होने जाएगा, तीन बजे हमें पता चल जाएगा जो प्लेइंग इलेवन है वो किस प्रकार होने वाला है। लेकिन जो अभी प्लेइंग इलेवन एक्सपेक्टेड बताए जा रहे हैं कि ये प्लेइंग इलेवन खिलाड़ी हो सकते हैं, ये खिलाड़ी आज टीम में खेल सकते हैं। और अगर मैच को लेकर बात की जाए कि मैच का पलड़ा किसकी तरफ भारी है, कौन सी टीम बेहतर प्रदर्शन करते हुए दिखाई देगी, तो कुछ आंकड़ों की तरफ नजर डालते हैं। साउथ अफ्रीका और इंग्लैंड के जो आंकड़े हैं वो क्या कहते हैं, तो मेरे पास कुछ आंकड़े हैं। अगर बात की जाए मेजबान टीम के बारे में तो इसमें जो रिकॉर्ड को देखते हुए अगर बात की जाए तो दक्षिण अफ्रीका का यानी साउथ अफ्रीका का जो पलड़ा है वो हमें भारी दिखाई देता है और ऐसे में इंग्लैंड का पलड़ा थोड़ा सा कमजोर दिखाई देता है। लेकिन अगर इसमें एक दिलचस्प बात और है, अगर होम ग्राउंड देखा जाए, इंग्लैंड का जो होम ग्राउंड क्या कहता है, इंग्लैंड इंग्लैंड का होम ग्राउंड ये कहता है कि जो इंग्लैंड के पिछले दो साल के मुकाबले हैं वो ज़्यादा बेहतरीन है साउथ अफ्रीका के मुकाबले। और ऐसे में देखा जाए तो दोनों टीमों के बीच, इंग्लैंड और दक्षिण अफ्रीका के बीच अभी तक टोटल 59 अंतर्राष्ट्रीय मैच खेले गए हैं। और अगर इन मैचों की तरफ डाला जाए, इनमें से दक्षिण अफ्रीका ने उनतीस और इंग्लैंड ने 26 मैच जीते हैं। इनमें से एक मैच टाई रहा, जबकि तीन मैचों का कोई भी परिणाम नहीं निकला है। तो कुल मिला जुला कर हमें यह पता चलता है कि जो इंग्लैंड है, इंग्लैंड ज़्यादा आगे है साउथ अफ्रीका से। लेकिन अभी की टीम को देखते हुए सारे आंकड़े टोटल जो अभी तक मैच खेले गए हैं इंटरनेशनल मैच इंग्लैंड और साउथ अफ्रीका के बीच, ये वो हैं। लेकिन जो अभी का आंकड़े कहता है, जो अभी की टीम कहती है, अभी की टीम स्ट्रेंथ कहती है, वो ये कहती है कि साउथ अफ्रीका अभी इंग्लैंड से ऊपर है। अगर वहीं देखा जाए तो ओवल में इनके बीच अभी तक छह मैच खेले गए हैं, जिनमें से इंग्लैंड ने चार मैच जीते हैं, जबकि दक्षिण अफ्रीका ने दो मैच जीते हैं। और दक्षिण अफ्रीका ने लगातार जो शुरू के दो मैच थे वो जीते थे और इसके बाद इंग्लैंड ने एक भी मैच नहीं हारा है, चार मैच लगातार इंग्लैंड जीती है। और वहीं इंग्लैंड टीम का पिछले कुछ साल के घर के रिकॉर्ड शानदार रहे हैं। इनमें इंग्लैंड घर में पिछले 16 मैचों में से 15 मैच में जीत दर्ज कर चुकी है। उनमें एकमात्र हार पिछले साल ट्रेंट ब्रिज पर भारत ने उसे हराया था। दक्षिण अफ्रीका ने पिछले 21 मैचों में से 16 मैच में जीत दर्ज की है। जी हाँ, तो आप इसे समझ सकते हैं कि 16 में से 15 मैचों में जीत दर्ज करना अपने जो पिछले उनके मैच है, तो ये बहुत बड़ा एक रिकॉर्ड बताता है, जिसपे जिसको देखते हुए लगता है कि इंग्लैंड काफ़ी ज़्यादा आगे निकलती हुई नजर आ रही है साउथ अफ्रीका से अपने होम ग्राउंड पर। लेकिन अब टीम को लेकर बात की जाए तो इस समय जो इंग्लैंड और जो साउथ अफ्रीका की टीम है वो किस प्रकार से होने वाली है, ये खिलाड़ी इसमें हमें देखने को मिल सकते हैं। Jason Roy, Jonny Bairstow, Joe Joe Root, Eoin Morgan, Ben Stokes, Jos Buttler, Moeen Ali, Chris Woakes, Lim और जोफ्रा आर्चर, आदिल राशिद। तो जो ये मैंने इंग्लैंड का जो प्लेइंग इलेवन बताया आपको, ये एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन हो सकता है। तो अगर इसको देखते हुए हमें ये लगता है कि जो बैटिंग की डेप्थ है वो काफ़ी ज़्यादा तक है, मतलब सातवें नंबर तक के जो प्लेयर हैं वो बैटिंग करने में सक्षम है। उनको देखकर ये लगता है कि सातवें नंबर तक जो खिलाड़ी हैं वो बैटिंग कर सकते हैं। अब ऐसे में साउथ अफ्रीका का जो खिलाड़ी हैं उनको देखा जाए तो हाशिम अमला, क्विंटन डिकॉक और Markram, Faf du Plessis, JP Duminy, David Miller. तो अभी तक जो मैं नाम लिया आपको भी यहाँ पे भी साउथ अफ्रीका में भी एक खास चीज़ देखने को मिलती है, वो ये कि जो साउथ अफ्रीका के प्लेयर्स हैं वो भी सातवें नंबर तक बैटिंग कर सकते हैं। तो ये बात तो तय मानी जा रही है, टॉस कोई भी जीते, बैटिंग करने कोई भी उतरे, ये समझ में आता है कि जो ये मुकाबला है ये काफ़ी ज़्यादा हाई स्कोरिंग मुकाबला होने वाला है, क्योंकि इंग्लैंड के पिच पर हमने पिछले जो मैचेस देखे हैं, पाकिस्तान ने यहाँ पर जाकर जो पाकिस्तान की सीरीज थी इंग्लैंड के साथ, वहां पर जो पाकिस्तान ने हर मुकाबले में तीन सौ से ज़्यादा रन बनाए थे, तो उसको देखते हुए भी और जो सातवें नंबर तक का बैटिंग लाइनअप है इसको देखते हुए भी लगता है कि मुकाबला काफ़ी ज़्यादा दिलचस्प होने वाला है, काफ़ी ज़्यादा हाई स्कोरिंग मुकाबला होने वाला है। वहीं अगर बात की हाशिम अमला, इस समय जो नजर है वो हाशिम अमला और कगिसो रबाडा पर टिकी रहेंगे, क्योंकि जो कगिसो रबाडा है उनका जो रिकॉर्ड है इंग्लैंड में काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिकॉर्ड है और हाशिम अमला का भी जो रिकॉर्ड है काफ़ी ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि उन्होंने बीस पारियों में तिरपन पॉइंट पचास की औसत से नौ सौ तिरसठ रन बनाए हैं इंग्लैंड के खिलाफ इंग्लैंड में। तो ये जो आंकड़े हैं, ये आंकड़े जो कहते हैं कि इस समय साउथ अफ्रीका का जो पड़ला है वो भारी है। अब ऐसे में देखना होगा कि कौन सी टीम आगे निकलती है, कौन सी टीम रह जाती है और ये मुकाबला हाई स्कोरिंग होता है या नहीं। ये सारी बातें हम आपको देते रहेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल InKhabar सब्सक्राइब जरूर करें और हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको क्या लगता है कि कौन सी टीम का पड़ला भारी है। धन्यवाद।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।